अटलांटिक महासागर की गहराइयों में लापता हुई Titanic देखने गए पर्यटकों की Submarine. 6 करोड़ के टिकट वाले लापता सवार कौन हैं? अटलांटिक महासागर की गहराइयों में 112 साल पहले उस जमाने का सबसे बड़ा जहाज Titanic डूबा था। उस दर्दनाक घटना पर ऑस्कर विनिंग फिल्म भी बनी थी। ऐसे में ये जहाज दुनिया भर में चर्चित और मशहूर हो गया। इसकी पॉपुलैरिटी ऐसी है कि इसके डूबे हुए मलबे को देखने के लिए अमीर लोग लाखों डॉलर के टिकट लेने से भी नहीं हिचकते। इसे टाइटैनिक एक्सपेडिशन कहा जाता है। इसी तरह के एक एक्सपेडिशन पर रविवार को एक Submarine रवाना हुई थी, जो अटलांटिक महासागर के अथाह जल में न जाने कहां लापता हो गई है। उस Submarine में 5 लोग सवार थे, जिनका 3 दिन के बाद भी कोई अता पता नहीं चल पाया है। समय जैसे जैसे गुजर रहा है, उसमें फंसे यात्रियों की जिंदा बचे रहने की उम्मीदें कम होती जा रही हैं। माना जा रहा है कि वो Submarine अगर क्षतिग्रस्त नहीं हुई होगी तो उसमें अब कुछ ही घंटे की और ऑक्सीजन बची होगी। हालांकि इस बीच पिछले 3 दिनों से खोजी अभियान जारी है। 3 दिन के बाद एक उम्मीद ये जगी है कि कनाडा के एक विमान ने सबमर्सिबल की तलाशी के दौरान पानी के भीतर कुछ आवाजों को सुना है। ये जानकारी इस खोजी अभियान से जुड़े एक अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने दी है, जिसके बाद से एक बार फिर उम्मीदें जाग उठी हैं। इसमें एक चालक समेत कुल 5 लोग सवार हैं, जिसमें सबमर्सिबल कंपनी OceanGate के मुख्य कार्यकारी Stockton Rush, एक ब्रिटिश व्यवसायी Hamish Harding के अलावा पाकिस्तान के अरबपति बिजनेसमैन Shahzada Dawood और उनका बेटा सुलेमान सवार है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि इस मिशन में गए 3 यात्रियों से कंपनी ने प्रति व्यक्ति 2 करोड़ रुपए फीस चार्ज की है। इस Submarine में सवार Stockton Rush OceanGate के CEO हैं। उन्होंने ही 2009 में इस कंपनी की स्थापना की थी। रश के नाम निया के सबसे कम उम्र के जेट ट्रांसपोर्ट रेटेड पायलट बनने का भी रिकॉर्ड है। उन्होंने ये उपलब्धि 19 साल की उम्र में हासिल कर ली थी। Submarine में सवार Hamish Harding एक ब्रिटिश मूल के उद्योगपति हैं। इसके अलावा वे एविएटर और स्पेस टूरिस्ट भी हैं। Hamish Harding UAE या संयुक्त अरब अमीरात में रहते हैं। वे एक एक्शन ग्रुप के फाउंडर और international aircraft brokerage company Action Aviation के चेयरमैन हैं। इसी Submarine में एक पिता पुत्र भी सवार हैं। इनका नाम है Shahzada Dawood, जो ब्रिटिश पाकिस्तानी मूल के व्यवसायी हैं। इनके साथ इनका बेटा भी इसी Submarine में सवार था, जिसका नाम है सुलेमान। Shahzada Dawood पाकिस्तान के सबसे बड़े समूहों में से एक एग्रो कॉरपोरेशन के उपाध्यक्ष हैं, जिनका उर्वरक, वाहन निर्माण, ऊर्जा और डिजिटल तकनीकों में निवेश है। कैलिफोर्निया स्थित शोध संस्थान SETI के वे ट्रस्टी हैं।
Shahzada Dawood की गिनती पाकिस्तान के सबसे अमीर लोगों में होती है। फिलहाल वे ब्रिटेन में रह रहे हैं। ब्रिटेन के सरे इलाके में वे परिवार के साथ रहते हैं। वे किंग चार्ल्स के मित्र भी हैं और King's charity the Prince Trust International के बोर्ड सदस्य हैं। इन्हें तलाशने के लिए अभियान तेज गति में चलाया गया है। उम्मीदें अभी बाकी हैं, लेकिन निकलता समय सरकती रेत की तरह किसी अनहोनी की ओर भी इशारा कर रहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।